दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बालू और गिट्टी का तो रेट बताएंगे ही, और साथ में आपको ट्रक से लेने पर बालू आपको कितना बेनिफिट होता है, क्या बेनिफिट होता है, और एक ट्रक बालू बारह चक्का से लेते हैं तो कितने रुपए में आपको मिलेगा, ये सारे बातें करेंगे। और दुकान में ट्रैक्टर से लेते हैं उसमें क्या होता है, सारे बात आपको जो है कंफर्म हो जाएगा। दोस्तों अगर ये सब बातें जानते नहीं हैं तो आप घर बनाते बनाते लगभग लगभग आपका जो है पैसा काफ़ी ज़्यादा खर्च हो जाता है और जो है ना क्या है, आपको उतना सामान नहीं मिल पाता है जितना पैसा आप खर्च कर, खर्च कर देते हैं। ठीक है ना दोस्तों, तो इसी को लेकर के आज की इस वीडियो में हम जानकारी देने वाले हैं। तो बस वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आपने भाई को सब्सक्राइब नहीं किया अपने भाई के चैनल को तो सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए दोस्तों, अगर कोई भी काम करते हैं, लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब अगर होता रहता है ना तो काफ़ी अच्छा लगता है। आप खुद ही सोचिए, अगर कोई भी काम करते हैं अगर उसका रिटर्न मिलता है, क्यों तुरंत अगर रिटर्न मिलता है तो कितना मज़ा आता है काम करने में, है ना। तो समझ लीजिए उसी तरह से हर एक काम में ऐसा ही होता है। तो खैर चलिए, आप सब समझदार हैं, काफ़ी खुद हमसे बड़े हैं, ठीक है ना, तो आप सब उतना बताने की ज़रूरत नहीं है। चलिए ज़्यादा बातें नहीं करेंगे दोस्तों, सीधा हम बात कर लेते हैं पॉइंट पे कि गिट्टी बालू खरीदते वक्त किन किन बातों को आपको ध्यान देते हैं तो सामान आप कम कम पैसे में अच्छे सामान खरीद सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा। तो दोस्तों देखिए, अगर दुकान पे क्या होता है कि लोग क्या है कि ट्रैक्टर से गिट्टी या फिर बालू लेते हैं, एक एक ट्रैक्टर दो दो ट्रैक्टर मंगवाते रहते हैं। उसमें क्या होता है, बेलचा से नाप करके दुकान में दे दिया जाता है और क्या होता है ना कि उसमें थोड़ा हल्के बालू पड़ जाता है, घर आते आते थोड़ा धस जाता है। तो ये तो स्वाभाविक है, वहाँ पे तो आपको भर के ही देंगे, घर आएगा तो उतना उतना तो आपको देखना पड़ेगा। हाँ, उसके लिए अगर आप एक ही बार में मंगवाते हैं, डंफर से मंगवाइए एक डंफर बालू या फिर ट्रक से मंगवाइए एक ट्रक गिट्टी या फिर बालू, तो इसमें आपको जो है ना काफ़ी बेनिफिट होता है। गिट्टी में उतना नहीं होता दोस्तों जितना बालू में होता है। तो देखिए, अगर गिट्टी या फिर बालू मंगवाते हैं, बालू लगभग ज़्यादातर लोग मंगवाते हैं ट्रक से, गिट्टी जो है ना अपने नियर नज़दीकी दुकान से ही मंगवाते हैं। तो क्या होता है ना दोस्तों, ट्रक से बालू लाते हैं तो उसमें बिल्कुल कसा कसा बालू रहता है और घर आने के बाद नापी किया जाता है। घर आने के बाद जो है जितना भी सीएफटी उसमें बालू आएगा उतना ही का आपको पैसा देना होता है। और ऐसे में क्या होता है, सस्ता में भी मिलता है ट्रक से लेने पे आपको पाँच से आठ सौ सात आठ सौ सात सौ रुपये का हंड्रेड परसेंट जो है पर ट्रैक्टर पे आपको फायदा होता है। अगर एक ट्रक बालू लेते हैं ना दोस्तों, तो आपको दो से तीन ट्रैक्टर बालू जो है आपको बेनिफिट में मिलता है, क्योंकि इतना आपको फायदा हंड्रेड परसेंट ही होता है एक ट्रक बारह चक्का वाली से अगर बालू मंगवाते हैं तो, ठीक है ना। तो अब बात कर लेते हैं कि एक ट्रक बारह चक्का बालू कितने मिलेगा आपको, तो आपको चालीस से पैंतालीस हज़ार के अंदर में मिलेगा। और दो सौ सेफ्टी वाला डंपर गिट्टी लेते हैं तो आपको उन्नीस हज़ार रुपये मिलेगा, ठीक है।